सब्सक्राइब कीजिए मेकॉल चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस टेक्नलोजी और कम्प्यूटर वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए आज हम आपके लिए लिकर के आए हैं बहुती गजब की न्यूज जिसका इंतजार आपको बहुत समय से था आपने बहुत सारे न्यूज चुने होंगे जिसमें आपको बताया जा रहा था कि जी ओब जीगा फाइवर प्लान जो बहुत ज़र लॉंच होने वाला है और उसका कोई specific date नी था कोई specific time नी था कि वो कब तक आएगा या कब तक नहीं आया या ऐसा कुछ बहुत सारे लोगों के मन में ऐसा confusion थी लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अब जो है बहुत ही वह इंतजार की हड़िया आपकी बताव हो चुकी है बहुत जल दोस्तों जीओ जी का फाइबर जो प्लान है वह जून 2017 में ऑफिसियली प्रेंट्स वह ओफिसियली जो गयर में बट आप जो है दोस्तों आपको बता दूँए अफिसियली जो अबरकुल ये लॉँच जो हो जाएगा जून को जून दो जासता है इसके मैं आपको बता देता हूँ स्पीड कितनी होगी इसकी सारे पीच्रस में आपको बताता हूं इस पीड जो आपको मिलेगी के लिए आपको unlimited one month के लिए आपको मिलेगा इसमें इसकी एक सो Mbps की आपको speed में एक मन्त के लिए मिलेगा और 100 GB जो आपको data मिलकर चलेगा हर मन्त और जिस तरह किसे आपने जियो काम ने यूज किया है preview offer उसी तरह किसे इसका भी नाम है दोस्तों जियो fiber preview offer के नाम से यह आएगा जो आपके तीन मन्त के लिए सेम होगा बस दोस्तों इन्होंने थोड़ा सा इसके अंदर जो है कुछ changes कर दिये हैं जैसे कि इन्होंने किया है अगर आपके 100 Mbps थी जो speed है और जो 100 GB जो आपको data मिल रही है 100 GB data खतम हो जाने के बाद आपको जो speed मिलेगी 1 Mbps तक कि आपको speed मिलेगी प्लस आपकी जो speed जो होती है वह आपकी घड़जाती है और साथ ही साथ में आपको बता दूँ changes जो main changes यह कि कि starting में आपको दोस्तों आपको थोड़े से जेव delay करने पड़ेंगे क्योंकि आपको 45,000 रुपे जो है आपको जो है वह आपको पे करना पड़ेगा starting में इसके लिए आपको है कि यह सायद में भी सायद जो है आपको जो refundable है वह चीज अभी यह नहीं किया है लेकिन यह आपको refundable है और यह आपको वन टाइम आपको payment करने है 45,000 रुपे अब यह चीज दोस्तों मैं आपको दुबारा बता दू पूरी तरह से क्लियर नहीं है इसके जो यह refundable का जो इन्हों ने निचे दिया हुआ है यह चीज में आपको बहुत ही चलता को यह चीज क्लियर कर दूँगा तो फ्रेंट्स यह एक चीज और है फ्रेंट्स यह कुछ limited लोगों को ही हो सकता यह मिलकर चले स्टार्टिंग में और कुछ cities जैसे metro cities एरिया में है जैसे कि मैं आपको बता दूँ यह स्टार्टिंग में आपको सबसे पहले जो launch होगी यह मुंबई में होगी उसके बाद जो भी metro cities या जो भी other cities हैं यह वहाँ पर आने का chance है तो फ्रेंट्स मैं जानता नहीं हो से जो भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं अगर वह है तो फ्रेंट्स से अगर को कुछ भी अंपर उनको मिलता है यह अगर प्लान तो हमें दोस्तों प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताए ताकि हम और लोगों को कर सके तो फ्रेंट्स आसा करता हूं कि यह वीडियो आपक सब्सक्राइब कीजिए मेकॉल चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस्ट टेक्नलोजी और कंप्यूटर वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए